हेलो दोस्तो, क्रियो में हम सिखेंगे ड्राफ्ट कमांड का इस्तमाल, यहां पे हमें दिख रहा है ड्राफ्ट कमांड, तो यह ड्राफ्ट कमांड का इस्तमाल कैसे करना है, ड्राफ्ट कमांड अभी आफ मॉड में है, मतलब वो हाइलाइट नहीं होगा, जब तक आपके पा एक box बना दे है जलो, जिसके dimension अभी कुछ fix नहीं करते हैं, ऐसा ही ते देते हैं, तो यह हमरा extrude हो चुका है, तो इसमें हम इस्तमाल करेंगे draft command, ठीके दोस्तो, draft command वेसे किया है, कि एगर आपको यह surface इसको यहां से बाहर निकालना है, bottom side से या up side से, तो वो कैसे निकालेंग उसका इस्तमाल आप कर सकते हो, draft command में, ठीके दोस्तो, यहां से draft command में ने on किया, अब मुझे select करना है क्या, वो हम reference में देख सकते हैं, सबसे पहले draft surface, जो आपको surface select करनी है, वो यहां पे click करके surface select कर दीजी, तो दूसरी चीछ जो है वो hinge, मतलब किस axis के respect पे आपको, उसको extr extrude करना मतलब बाहर निकालना है, तो यह hinge हम select कर देते हैं, इस edge के respect से, यह surface जो है बाहर निकालनी है, ठीके दोस्तो, यह मैंने select कर लिया, अब हमें select करना है direction, pull direction, off side या bottom side, उपर की side या नीचे की side आप रख सकते हो, यहां से arrow से आप direction change भी कर सकते हो, अब क्या होगा, यह यहां पर हमें circle दिख रहा है, यहां circle दिख रहा, yellow color का, उसको आप pull कर सकते हो, जैसे ही आप pull करोगे, angle create होगा, यह angle आप लिख भी सकते हो, कितना लिखना है, ठीके दोस्तो, तो इस तरह से draft command हम इस्तमाल कर सकते हैं, drawing में, इसको ok press करते ही हमारा drawing, ok हो जाएगा, ठीके द दोस्तो, thank you